अगर आप हाई स्कूल में और बोर्ड परीक्षा देना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर आप बोर्ड परीक्षा में चाहते हैं कि हमारा सिक्स नंबर कोई ना काट पाए रचना से, तो ये वीडियो आप पूरा देखिए। आज की इस वीडियो में आप रचना पूरी तरह सीख जाओगे। छः नंबर की एक सवाल हर बार फिक्स होती है, तो आज इस वीडियो को आप पूरा देख लीजिए। इसके बाद आपको कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सचिन विश्वकर्मा है। स्वागत है आप सबका अपने YouTube channel study with Sachin sir में। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। हम देखिए प्रैक्टिस सेट की सीरीज चला रहे हैं, तो जिसमें हमने सेट वन 2020 का करा दिया है, लगभग उसका दो पार्ट वीडियो बना दिया है और आज की इस वीडियो में हम तीसरा पार्ट लेंगे। तो इसमें मैंने आपको कहा था कि जो रचना से संबंधित सवाल है वो सवाल आपको बताने चल रहा हूँ। तो आज हम रचना के संबंधित जितने सवाल हैं एक दो तीन चार सभी सेटों की एक तरफ से पढ़ लेंगे। इसके बाद आप ये क्लियर हो जाएगा तो आपका बोर्ड में कोई नंबर नहीं काट सकेगा। तो चलिए गोला प्रकार निकाल लीजिए और पटरी पेंसिल, आप बिल्कुल तैयार हो जाइए हमारे साथ बिल्कुल करने के लिए। जैसे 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 मैं बोर्ड पे करूं सेम आपको वैसे कॉपी में करना है, तो आप रचना सीख जाइए। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले क्या दिया गया है, यहाँ दिया है पाँच सेंटीमीटर, फिर five point five centimetre, six centimetre. तो जो सबसे बड़ी भुजा है उसको हम मान लेंगे और यहाँ पर जो भुजाओं की दो बटा तीन गुना उसको लिख लीजिए आप ऐसे। पहले सबसे पहले इसको लिख लीजिए। जो सबसे बड़ी बड़ी भुजा है छः सेंटीमीटर, इस छः सेंटीमीटर को आप अपने पटरी रखेंगे और यहाँ से ऐसे नाप कर छः सेंटीमीटर ऐसे खींच देंगे। यहाँ ए लिखेंगे, यहाँ पर बी, ये हमारा सिक्स सेंटीमीटर हो गया। ठीक, आप ऐसे खींचिए पटरी से। अब इसके बाद आप देखिए यहाँ से देखिए इसमें क्या दिया है सवाल में, पाँच सेंटीमीटर, पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। आप चाहो तो फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर ऐसे अपने पटरी में ऐसे फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर भर लीजिए, उसमें दिया होगा फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर ऐसे भर के यहाँ से ऐसे रख कर एक चाप ऐसे लगा देना है। ठीक, ए पर रखकर फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर भर के लगा दीजिए, लगा दिए। अब इसके बाद आप क्या करेंगे, फिर देखिए पाँच सेंटीमीटर दिया तो अपने पटरी में पाँच सेंटीमीटर ऐसे भरेंगे, फाइव सेंटीमीटर। इस फाइव सेंटीमीटर को बी पर रखकर ऐसे लगा दीजिए, लगा दिए, एक अर्क लगा दीजिए, इसे चाप कहा जाता है। उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ से आप इसको मिला दीजिए, उसके बाद इसको भी ऐसे मिला दीजिए। ये हमारा 5.5 सेंटीमीटर है, ये हमारा 5 सेंटीमीटर है। ठीक है, कोई दिक्कत, इतना आप कर लिए। अब इसके बाद यहाँ देखिए नीचे क्या दिया है, टू अपान थ्री, दो बटा तीन गुनी। तो जो थ्री दिया है यहाँ से पहले हम एक लाइन ऐसे खींच देंगे नीचे, ठीक, एक लाइन यहाँ से ऐसे खींच दीजिए, खींचिए।
अब इसके बाद यहाँ से कुछ भी आप त्रिज्या लीजिए, लेकिन जितना लीजिए उससे कम मत करिए। ऐसे लगाइए एक चाप, दो, तीन, या यहाँ पर थ्री दिया है तो तीन बार, फाइव दिया रहेगा फाइव बार, सिक्स दिया रहेगा सिक्स बार, ऐसे करना है, ठीक। इतना करने के बाद यहाँ पर ऊपर देखिए दो दिया है, ठीक है, तो यहाँ पर हमको इस दूसरे वाले को इसमें मिलाना पड़ेगा बी में, ठीक। ये हमारा ए वन हो जाएगा, ये हमारा ए टू हो जाएगा, ये हमारा ए थ्री हो जाएगा। कोई दिक्कत? इतना आप कर लिए। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इस थ्री को देखिए, ध्यान दीजिए, यहाँ ध्यान से देखना, इस थ्री पर ऐसे रखेंगे अपना गोला प्रकार। उसके बाद आधे से इस लाइन का ए टू और ए थ्री का आधे से ज़्यादा, मतलब आधे से ज़्यादा ए इतना से इतना ले लेंगे, आधे से ज़्यादा ऐसे लेकर यहाँ से एक चाप ऐसे लगा देंगे, आधे से ज़्यादा एक लेकर चाप लगा देंगे, यहाँ से ऐसे आधे से ज़्यादा लीजिए, ऐसे चाप लगा दीजिए, लगाए। अब इसके बाद इसको ए टू पर रखिए, उसी त्रिज्या से एक चाप, उसी त्रिज्या से एक चाप ऐसे यहाँ लगा दीजिए, ठीक है। उसी त्रिज्या जो यहाँ लिए हैं आप, यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ लगा दीजिए, ठीक है, लगा लिए। अब इसके बाद आप ध्यान दीजिए, यहाँ से क्या करेंगे, जो यहाँ पर लगाए चाप, इसको इसी पर गोला प्रकार रखिए और अपने गोला प्रकार को यहाँ तक जो चाप लगाओ इसको भर लीजिए गोला प्रकार में, यहाँ से जो लगाओ इसको ऐसे भर लीजिए, भर लिए। अब इसी चाप को आप यहाँ से रखिए और इसको ऐसे लगा दीजिए, यहाँ पर ऐसे रख कर लगा दीजिए, ठीक है। अब उसके बाद इस लाइन को आप थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे और इस लाइन को भी आप थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर इसको ऐसे आप मिला दीजिए, सीधी लाइन बिल्कुल ऐसे इसमें मिला दीजिए। हमारा थोड़ा गड़बड़ हो जा रहा है लाइन, मान लीजिए खींचने में, ऐसे ऐसे एकदम सेम मिला दीजिए, सीधी लाइन पटरी से रखकर, ठीक है। यहाँ तक मिला दिए। अब इसको आप कुछ भी मान लीजिए, आप मान लीजिए इसको डी मान लीजिए, इसको सी माने हो, इसको डी मान लीजिए, इतना कर लिए। अब इसके बाद वही काम फिर करना है इधर से, देखिए ध्यान दीजिए, यहाँ डी पर रखिए और बी और डी से आधे से कम, ऐसे मान लीजिए इतना या थोड़ा ज़्यादा लीजिए आधे से, ऐसे एक चाप लगा दीजिए, ठीक, लगाइए, लगा दिए। अब उसके बाद इसको बी पर रखिए, उसी त्रिज्या से जितना लिए कम ज़्यादा मत करना, ऐसे लगा दीजिए यहाँ पर, यहाँ जितना लिए हो उतना लेकर बी पर ऐसे रखकर लगा दीजिए, ठीक है, लगा लिए। अब इसके बाद आप यहाँ से क्या करेंगे, जो यहाँ पर ये चाप लगा इसको अपने गोला प्रकार में भर लीजिए, ऐसे भर लिए, इतना इसको भर लीजिए, अब इसी पर रख कर ऐसे जितना है ऐसे लगा दीजिए एक चाप, इतना जितना इसको ऐसे भरे हो इसी पर ऐसे रखिए और एक चाप लगा दीजिए, ऐसे लगा दिए। अब उसके बाद इसको ऐसे मिला दीजिए यहाँ से ए ऐसे, सॉरी थोड़ा सा हमारा गड़बड़ा जा रहा है मिलाने पर, इसको आप ऐसे ए ए ए ऐसे ऐसे मिला दीजिए, आपका बिल्कुल सही मिलेगा। थोड़ा सा हमारा मान लीजिए थोड़ा इसको बांधा हो इधर उधर हो जा रहा है, लेकिन आपका बिल्कुल एकदम राइट मिलेगा। यहाँ पर आप कुछ भी मान सकते हो यम यन, ठीक है। तो देखिए यही कहा है हमारा सवाल, क्या कहा है देखिए, पाँच सेंटीमीटर, पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर भुजा वाले एक त्रिभुज की रचना कीजिए। ये हमारा इतना रचना हो गया। उसके बाद एक अन्य त्रिभुज की रचना, तो ये हमारा दूसरा त्रिभुज बन गया, यहाँ से ये इतना, ये देखो। और कह रहा है कि जो समरूप है, समरूप मतलब कि इसके बीच की दूरी इसके बीच की दूरी, ऐसे ये जाए तो बराबर, घटा बढ़ी बिल्कुल ना हो, दोनों दूरी बराबर हो और संगत भुजाओं की दो बटा तीन गुनी हो। तो इसकी रचना जो लिखना है, रचना आप खुद लिख सकते हो कि मैंने सर्वप्रथम ए बी बराबर छः सेंटीमीटर खींचा, ठीक है। उसके बाद क्या करोगे, बिंदु ए पर पाँच पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या से एक चाप लगाया, फिर बिंदु बी पर पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या से एक चाप लगाया, फिर यहाँ से ए सी और बी सी को मिला दिया, ठीक है। फिर बिंदु ए से एक रेखाखंड खींच लिया, यहाँ नीचे खींच लिए। उसके बाद उचित दूरी, उचित दूरी की त्रिज्या लेकर वन टू थ्री यानी कि तीन आर्क लगाया, तीन चाप लगाया, जो A one A two A three पर काटते हैं, ठीक है। फिर लिखना कि ए टू को बी से मिला दिया, यहाँ से मिला दिया, ठीक है। अब यहाँ से कह दो कि ए थ्री को केंद्र मानकर मानकर आधे से अधिक दूरी त्रिज्या लेकर एक चाप लगाया, उसी त्रिज्या से बी पर ए टू को केंद्र मानकर एक चाप लगाया, ठीक। यहाँ से इस चाप को हमने भरा, यहाँ पर रखा, ऐसे लगा दिया। फिर लिखना ए थ्री को यहाँ लिख देना, बी को थोड़ा सा बढ़ा दिया, यहाँ ए थ्री को डी से मिला दिया यहाँ तक। फिर वही काम आपने किया कि यहाँ से आधे से ज़्यादा लिया, ऐसे एक चाप लगाया, उसी को बी पर रखा, फिर एक चाप लगाया, यहाँ से आप जितना चाप लगा इसको भरे गोला प्रकार में यहाँ लगा दिए, इसको सीधा यहाँ पर मिला दिए, इसको यम मान लिए, ठीक है। इस तरह आप रचना लिख सकते हो। चलिए इसी टाइप की एक सवाल और देखते हैं, एकदम क्लियर हो जाएगा आपका। देखिए दूसरे सवाल, इस बार आपको हंड्रेड परसेंट आ जाएगी, सेम उसी टाइप की है। देखते हैं, करा एक त्रिभुज की रचना कीजिए, यानी एक त्रिभुज खींचिए जिसकी भुजाएं पाँच सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर तथा सात सेंटीमीटर है, और एक अन्य त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएं पहले बने त्रिभुज की संगत भुजाओं की तीन बटा पाँच गुनी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तीन बटा पाँच गुनी दिए, इसको हम लिखेंगे, फिर पहली भुजा पाँच सेंटीमीटर, फिर छः सेंटीमीटर, फिर सात सेंटीमीटर, इतना दिया है, हमको ये करना है। बस हम मेन पॉइंट लिख लिए हैं, सेम जैसे इसके पहले सवाल थे सेम उसी प्रकार के है, ठीक है। तो देखिए इस बार आपको हंड्रेड परसेंट आएगा। यहाँ पर सात सेंटीमीटर जो सबसे बड़ी भुजा है उसको पहले आप खींच लीजिए, ए बी, सात सेंटीमीटर इसको मान लीजिए, जो सबसे बड़ी भुजा है, ठीक है। अब इसके बाद छः सेंटीमीटर है, इतना खींचने के बाद आप अपने गोला प्रकार में छः सेंटीमीटर ऐसे भर लीजिए। मान लीजिए इतना होगा छः सेंटीमीटर, यहाँ पर एक चाप लगा दीजिए ऐसे किए। इसके बाद क्या है, फाइव सेंटीमीटर, थोड़ा सा इससे कम करिए अपने गोला प्रकार में आप फाइव सेंटीमीटर मान लीजिए इतना होगा, यहाँ बी पर रखिए, ऐसे चाप लगाइए, लगा दिए। पहले छः सेंटीमीटर भरिए, ए पर रखकर लगा दीजिए, फिर पाँच सेंटीमीटर भरिए, बी पर रखकर लगा दीजिए। अब इसके बाद ए को यहाँ से मिला दीजिए, ए ऐसे मिल गया और बी को ऐसे मिला दीजिए ऐसे, तो यहाँ सी मान लेते हैं हम। ये कितना हमारा छः सेंटीमीटर, ये कितना फाइव सेंटीमीटर, एक त्रिभुज बन गया किए। अब इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए तीन बटा पाँच गुनी है, तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक ऐसे रेखाखंड खींच लेंगे, आप भी खींचिए। अब इसके बाद यहाँ हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए फाइव है, उसमें क्या था टू अपान थ्री इसके पहले सवाल में, तो यहाँ तीन बार खींचे थे, यानी तीन बार हम ऐसे कट मारे थे, तो यहाँ पर फाइव है तो फाइव बार कट करेंगे, यानी कि हम उचित दूरी त्रिज्या लेंगे ऐसे ऐसे एक दो तीन चार पाँच, इसको हम ए वन, इसको A two, A three, A four, A five मान लेंगे। कम नहीं करना है, जितना यहाँ से लीजिए उतना रख कर ऐसे ऐसे मारते चले जाइए पांच बार, ठीक, इतना किए। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर क्या कहा, ऊपर तीन, ऊपर थ्री कहा है ना, तो यहाँ पर तीसरे वाले को हम बी से मिला देंगे ऐसे, ठीक, इसको हम ऐसे मिला देंगे, मिला दीजिए आप भी। अब इसके बाद यहाँ पर ए फाइव पर ध्यान दीजिए, ए फाइव जो है, ए फाइव से ए फोर के बीच आधे से ज़्यादा दूरी लेंगे, आधे से ज़्यादा त्रिज्या से, गोला प्रकार में भरिए इसको आप, आधे से ज़्यादा ऐसे रख कर एक चाप लगा दीजिए ऐसे, आधे से ज़्यादा। यहाँ फाइव रखिए, इससे आधे से ज़्यादा लीजिए, एक चाप लगा दीजिए, किए। अब इसके बाद इसी को ए थ्री पर रखिए और एक चाप ऐसे लगा दीजिए आप ए थ्री पर भर के। अब इसके बाद आप क्या करेंगे, इतना करने के बाद यहाँ जो चाप लगा इसको आप अपने गोला प्रकार में भर लेंगे। ए थ्री पर जो चाप लगा इसको आप अपने गोला प्रकार में भर लेंगे, भरे इसको भर लीजिए। उसके बाद इसको यहाँ पर रखिए, एक ऐसे चाप लगा दीजिए।
लगा दिए। अब इस वाली लाइन को थोड़ा सा बढ़ा लीजिए आप, बी वाली को बढ़ाए। अब इसको सीधा आप ऐसे ए ए ऐसे मिला दीजिए, मिला दिए। इसको आप मान लीजिए डी पर काट रहा है, पहुंच गया। अब यहाँ से डी पर थोड़ा सा त्रिज्या लेकर, उचित त्रिज्या लेकर एक चाप लगाइए, इसे लगा दिए। अब इसके बाद क्या करेंगे, यही त्रिज्या जो यहाँ डी से लिए थे चाप लगाए, यही त्रिज्या से ए यहाँ पर ऐसे लेकर लगा देंगे, ठीक है, लगाइए। जो डी पर जो त्रिज्या लिए थे ऐसे यहाँ लगाइए, फिर बी पर रखकर यहाँ लगाइए। अब इसके बाद यहाँ पर जो त्रिज्या है इसको ऐसे भर लीजिए गोला प्रकार में, जो लगाए हुए ऐसे इसमें, जैसे यहाँ पर भरते थे वैसे यहाँ पर भर लीजिए ऐसे किए, और इसी पर रख कर ऐसे ऐसे कर दीजिए, चाप लगा दीजिए, ठीक। जो यहाँ है ऐसे भरिए, इसी पर रखकर चाप लगा दीजिए थोड़ा सा हमारा जो यहाँ पर है सेम चीज़ ऐसे भरिए, यहाँ से रखकर ऐसे लगा दीजिए, ठीक। अब इस लाइन को आप बढ़ा दीजिए ऐसे, और यहाँ से यहाँ से आप इसको ऐसे मिला दीजिए, ए, ऐसे मिला दीजिए आप, ठीक है। ये ऐसे है, मान लीजिए हमारा थोड़ा ये है नहीं बन रहा है, इधर उधर हो जाता है, ऐसे आप मिला दीजिए, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक इसको आप मान लीजिए यम, तो देखिए जो इसके बीच की दूरी ऐसे ऐसे देखिए ये बराबर है, ये ऐसे ऐसे बराबर है, तो यही समांतर त्रिभुज होता है समरूप, जो इसके बीच की दूरी बराबर है। इसी प्रकार आपको पेपर में करना है। रचना आपको बता दिया हूँ कैसे लिखना है कि मान लेना माना ए बी बराबर सात सेंटीमीटर है, एक रेखाखंड खींचा, फिर ए सी बराबर छः सेंटीमीटर नाप कर एक चाप लगाया, फिर बी सी बराबर पाँच सेंटीमीटर नाप कर एक चाप लगाया। उसके बाद यहाँ पर देखिए बिंदु ए से एक रेखाखंड खींचा, इस पर पाँच चाप लगाया, उसके बाद तीसरे को बी से मिलाया, फिर पांचवें में आधे से ज़्यादा त्रिज्या लेकर एक चाप लगाया, फिर इस चाप को भरा, यहाँ लगा दिए, यहाँ फिर इसको ऐसे मिला दिए, इस लाइन को थोड़ा सा बढ़ाकर, फिर यहाँ पर आधे से ज़्यादा लीजिए, इसको लगाइए, फिर यहाँ पर बी पर रखिए, आधे से ज़्यादा लगाइए, इस चाप को आप नाप लीजिए, यहाँ रखने के बाद ऐसे लगाइए, इस लाइन को बढ़ाकर मिला दीजिए, ये आपकी रचना हो जाएगी। यही आपका त्रिभुज है, ये आपको सिक्स नंबर देगा। अगर आपको अभी भी कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। इसके बाद सेट तीन में, सेट चार में आपको हर सवाल मिलेगी। तो इस टाइप के सवाल आप इस वीडियो को ध्यान से देखना, एक बार में नहीं दो बार में समझ में आएगा। आप वीडियो को पूरा देखिए, आपको हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। इस टाइप के जो जो सवाल है आप कर लीजिए पूरा, इलेवन पॉइंट आपको मिलेगी, eleven point one, eleven point two में इस तरह सवाल आपको मिलेगी रचनाएं में, ठीक है। तो आगे का वीडियो यानी सेट टू 2020 वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। सेट वन की पूरी सवाल समाप्त हो गई है। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच पाए और उनको भी बोर्ड में अधिक से अधिक नंबर मिल पाए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।